बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तारीख़ है जी हमारी आज 11 जनवरी 2024। मैं आपको डेट इस वजह से बता रहा हूँ, पाकिस्तान के अंदर चूँकि एक तो डेट के साथ डाटा मिल जाता है, दूसरा ये कि चैनल हैकिंग के अगर कोई ख़तरात होते हैं तो आपको पता चल जाए कि चैनल के ऊपर वीडियो पिछली चल रही है या रिसेंटली वीडियो है। 2024 की ये वीडियो, तारीख़ 11 जनवरी, और वीडियो का टॉपिक है 3 बिज़नेस जो पाकिस्तान के अंदर 2024 में टॉप पर जाने वाले हैं। और इन बिज़नेस के अंदर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपकी इन्वेस्टमेंट आपको डबल पैसा देगी 110% गारंटी के साथ। यानी अगर इन तीन बिज़नेस के अंदर कोई भी बंदा पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करेगा, उसकी इन्वेस्टमेंट उसको रिटर्न देगी और अप्रॉक्स 25 से 27% आपका रिटर्न होगा आपकी ईच इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर, जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। सबसे पहली इन्वेस्टमेंट, अभी सबसे पहले अगर आप देखें पाकिस्तान के अंदर, अगर आप हालिया ख़बरों को भी देखें तो हमारी रियल एस्टेट इंडस्ट्री का जो हाल है वो सबके सामने है। रियल एस्टेट इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा जो पाकिस्तान के अंदर अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा स्टक हुई है, क्योंकि डॉलर आए दिन कम हो रहा है और टेक्सटाइल पाकिस्तान की गिर रही है, पाकिस्तान को कर्ज़ भी मिल रहा है IMF से, लेकिन जो आलमी मईशत है वो काफ़ी ज़्यादा मसाइल का शिकार है और इस साल भी तारीख़ी तौर पर अफसोसनाक रिकॉर्ड बनने का इम्कान है, जो कि आलमी बैंक की भी रिपोर्ट आई है। इसके साथ अगर आप पाकिस्तान के अंदर देखें रियल एस्टेट, तो रियल एस्टेट में ज़्यादातर जिस चीज़ की डिमांड हो रही है वो इस वजह से क्योंकि जितने लोगों के पास प्लॉट्स थे, कंस्ट्रक्शन मटेरियल महंगा होने की वजह से लोग अपने घर बना रहे हैं और इसकी वजह से जो सीमेंट है, टाइल्स हैं, इसके साथ साथ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कोई भी कंपोनेंट है उसकी डिमांड में बेतहाशा इजाफा हो रहा है, मज़ीद कम होने के। हालांकि इन्फ्लेशन रेट बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन रेट हमारा 42% पर खड़ा हुआ है। तो रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर अगर आप आज पैसा लगाते हैं, अगर आप ये कारोबार शुरू करते हैं कि आप घर बनाकर घर सेल करना चाहते हैं, विद इन 6 मंथ्स के अंदर अगर आप घर कंप्लीट करते हैं, उसको सेल करते हैं, 15 से 20 दिन की मार्केटिंग करते हैं, तो अप्रॉक्स 1 मिलियन का प्रॉफिट है आपका विद इन 6 मंथ। और विद इन 6 मंथ में अगर आप देखें तो ये पर मंथ का जो रिटर्न मिल रहा है आपको वो 1 लाख रुपए है। और 1 लाख रुपए के ऊपर अगर आप पर डे का रिटर्न देखें तो वो करीबन 3,300 रुपये का प्रॉफिट है आपका। अगर आप रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर पैसा लगाते हैं तो ये आपको अप्रॉक्स 25 से 27% ईयरली विदाउट एनी डिडक्शन अगर आप बैंक के अंदर पैसा रखते हैं, बैंक के इंटरेस्ट रेट जैसे ज़्यादा, बहुत सारे लोग इस चीज़ में बेवकूफ़ बन रहे हैं कि वो बैंक सेविंग्स में पैसा लगा के ये समझ रहे हैं कि वो बढ़ती महंगाई में इन्फ्लेशन को बीट करके अपनी अमाउंट को सेव करें, which is not actually right. The right thing is कि अगर आपने अच्छी जगह के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है, आप किसी ऐसी सोसाइटी के अंदर जहाँ पर बहुत ज़्यादा डिमांड है और सोसाइटी ग्रो कर रही है या कोई एरिया ग्रो कर रहा है, उसके यहाँ हर फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ पर अगर आप कोई लैंड लेकर वहाँ पर आप अच्छा सा घर बनाते हैं, अच्छा सा घर डेकोर करते हैं, उसको डिज़ाइन करके आप उसको सेल के लिए मार्केट में लेके आते हैं, तो रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री इस 2024 में बूम करेगी। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आपके मुल्क के अंदर इलेक्शन होने से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी। अगर कोई भी हुकूमत आती है तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, उस हुकूमत के पास अवामी नुमाइंदे होंगे तो डेफिनेटली वो हुकूमत जब सेनेट में बैठेगी तो पॉलिसीज़ ऐसी पास होंगी जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आती है। और real estate is one of the best sector in Pakistan where mostly overseas invested a lot. बहुत सारे ओवरसीज़ जो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं वो रियल एस्टेट के अंदर करते हैं, क्योंकि इसमें टैक्सेशन और एमनेस्टी स्कीम्स होती हैं। लेकिन इस दफ़ा क्योंकि 2023 में पाकिस्तान की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा तबाहकुन रही, पाकिस्तान के अंदर डॉलर बहुत ज़्यादा अप्रोच में रहा, जिसके बाद बहुत सारे लोग रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाए। लेकिन अभी पिछले 2 से 3 हफ्तों में रियल एस्टेट के अंदर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा बूम कर रही है। तो ये right now this is the best time, आप रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन के अंदर पैसा लगाते हैं, आपका पैसा नहीं डूबेगा। नंबर 2 पे पाकिस्तान के अंदर है एग्रीकल्चरल आइटम्स, यानी ज़राअत से रिलेटेड कोई भी ऐसी बिजनेस इन्वेस्टमेंट। आप गंदम में पैसा लगाते हैं, आप चावल के अंदर पैसा लगाते हैं। चावल की डिमांड इस वजह से है क्योंकि इंडिया ने अपना चावल जो है वो एक्सपोर्ट करना बंद कर दिया, जिसकी वजह से आलमी सतह के ऊपर पाकिस्तानी चावल की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। और ये 1 से 2 साल में, यानी इंडिया ने ऐसा क्यों किया? इंडिया ने ऐसा इसलिए किया है कि इंडिया अपनी डोमेस्टिक लेवल की जो प्राइसेस कंट्रोल कमेटीज़ हैं उनके ज़रिए इंडिया के अंदर चावल की कीमत ज़्यादा ना हो जाए, उन्होंने बाहर जो है वो चावल को एक्सपोर्ट करना बंद कर दिया। और इसका फ़ायदा उठाया पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स ने। उन्होंने बजाय कि पाकिस्तान में इसकी प्राइसेस को कंट्रोल किया जाए, इसको पाकिस्तान में ही रहने दिया जाए, वो इसको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से चावल की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है और लोग ज़्यादातर इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो ये भी आपके पास एक बेहतरीन ऑप्शन है पाकिस्तान के अंदर रहते हुए। आप अगर चावल के अंदर पैसा लगाते हैं, डोमेस्टिक लेवल पे भी आप अगर अपना एक सेलर बनाते हैं, बिजनेस करते हैं, तो ये आपको नुकसान नहीं देगा। एग्रीकल्चरल में पाकिस्तान के अंदर 2024 में गंदम की भी डिमांड रहेगी, पाकिस्तान के अंदर सब्जियों की डिमांड भी रहेगी, पाकिस्तान के अंदर खाने पीने की हर वो आइटम जो रोज़मर्रा इस्तेमाल में होती है, आप उसको ख़रीदते हैं या उसमें पैसा लगाते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो नुकसान में नहीं जाएगी। आपकी 42.67% की इन्फ्लेशन है आपकी खाने पीने की चीज़ों को शामिल करके। नंबर 3 पे है इम्पोर्ट बेस्ड आइटम्स। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जितने भी इम्पोर्ट बेस्ड आइटम्स हैं, चाहे आप कोई भी आपके पास कपड़े की दुकान है, आपके पास कोई भी पैंट शर्ट की कोई भी ऐसी शॉप है, आप स्टार्ट करना चाहते हैं, आप इससे हौजरी से काम स्टार्ट करना चाहते हैं, तो ये 2024 में बहुत ज़्यादा टॉप पे रहेगी। और मशीन इक्विपमेंट्स हैं जितने भी ज़्यादा, अगर आप कोई भी फूड या रेस्टोरेंट काम करना चाहते हैं, रेस्टोरेंट स्टार्ट करना चाहते हैं, आपको उसके लिए मशीनरी चाहिए, तो मशीनरी आपकी डेफिनेटली बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होगी। तो ये राइट now best time है आपका, क्योंकि 2024 के जून बजट में जो मशीनरी इक्विपमेंट्स होंगे बहुत ज़्यादा महंगे होंगे। उसके बाद फार्मेसी एक ऐसा काम है, बहुत सारे लोग इसमें पैसा लगा रहे हैं, क्योंकि इंपोर्ट हो रही हैं मेडिसिन्स के केमिकल्स, उनकी डिमांड बढ़ रही है। पाकिस्तान के अंदर जितनी भी मेडिसिन्स हैं उनकी प्राइसेस में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है, क्योंकि वो डॉलर के ऊपर डिपेंड करती हैं और 2024 में डॉलर भी आपका 300 प्लस होने वाला है, तो ये बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद है ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस जो बंदा करेगा वो भी फ़ायदे में रहेगा। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आलमी सतह के ऊपर पेट्रोल की कीमत ज़रूर कम हुई है, लेकिन 2024 में क्योंकि जब आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मींस कि आपने जो लोन्स लिए हैं उसके 25 बिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट आप वापस करेंगे तो डेफिनेटली आपको उसके ऊपर पे करना पड़ेगा। मज़ीद इस तरह की अपडेट्स के लिए जुड़े रहें Pakistan World TV के साथ। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।